Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज के क्लासेस में हम circular flow का लास्ट पार्ट फोर इकोनॉमी मॉडल को समझेंगे। अब ये फोर इकोनॉमी मॉडल क्या है, इसको आप ओपन इकोनॉमी मॉडल भी कहेंगे। ये क्या है बच्चे, यहाँ पर अभी तक तो सिर्फ हमारे पास में एक तो हाउस होल्ड सेक्टर था, एक फर्म था और ये टू इकोनॉमी मॉडल था, और थ्री इकोनॉमी मॉडल में हमने एक और सेक्टर हमने इन्वॉल्व कर लिया था गवर्नमेंट, जो कि रियलिस्टिक के रियल लाइफ में ऐसा रहता है। इसके साथ साथ में एक और सेक्टर काम करता है हमारे इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो में, वो है हमारे पास में रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। अब रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में क्या है, इंडिया को छोड़ करके बाकी जो दुनिया में जगह बची हैं वो सबको हम बोलेंगे रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। तो वो भी गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो में उनका भी एक रोल होता है, क्योंकि वो भी हमारे कंट्री से इंपोर्ट करते हैं तो गुड्स एंड सर्विसेज हमारे यहाँ से चला जाता है, बट वो एक्सपोर्ट भी करते हैं तो गुड्स एंड सर्विसेज हमारे यहाँ पर आ भी जाता है। आइए पूरे circular flow को समझते हैं हम फोर इकोनॉमी मॉडल के अंदर। ठीक है, इसको तो आप दोबारा से देख लेंगे और मैं पूरा स्ट्रक्चर बना देता हूं आपका। देखिएगा, सबसे पहले आपके पास में क्या रहता है, एक सेक्टर आपके पास में house hold sector. House hold sector आराम से समझेंगे। एक सेक्टर आपके पास में है हाउस होल्ड सेक्टर और एक सेक्टर आपके पास में है बच्चे फर्म। दो सेक्टर इकोनॉमी मॉडल में और एक सेक्टर हम यहां पर रख लेते हैं गवर्नमेंट, पूरा चारों है ना, और एक सेक्टर हम रख लेते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, और बीच में हम कैपिटल मार्केट रख देते हैं। सरकार भी कुछ पैसे बचा के कैपिटल मार्केट में डाल देती है, फर्म से जो बचा, हाउस होल्ड से जो बचा वो भी कैपिटल मार्केट में डाल देती है, फर्म से जो बचा ये भी, यहां से बचा सब कैपिटल मार्केट में आता है। तो बीच में एक सेक्टर रख देते हैं हम कैपिटल मार्केट। ये सेक्टर नहीं है, ये फ्लो का पार्ट है। ये हमारे पास में बच्चे इकोनॉमी मॉडल है। सबसे पहला काम क्या होता है, मैं यहां पर कैश फ्लो की बात कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा मैं किस फ्लो की बात कर रहा हूं, कैश फ्लो की बात कर रहा हूं, मैं गुड्स एंड सर्विसेज की बात नहीं कर रहा हूं, यहां पर मनी फ्लो की बात कर रहा हूं। सबसे पहले हमारे पास में एक फर्म से पैसा आएगा कुछ इस तरीके से, एक फर्म से पैसा आएगा और वो पैसा इस तरीके से हाउस होल्ड तक जाएगा। अब सवाल है फर्म से क्यों आएगा और हाउस होल्ड को क्यों जाएगा? क्योंकि फर्म में जो भी काम हो रहा है एक हाउस होल्ड से ही हो रहा है। एक हाउस होल्ड से ही, एक परिवार से ही कोई लेबर गया है तो उसको वेजेस मिल जाएगा। फर्म से ही कोई एंटरप्रेन्योर गया है जो कि बिजनेस को स्टार्टअप कर रहा है, स्टार्ट कर रहा है, उसको प्रॉफिट मिलेगा जो जोखिम ले रहा है। फर्म हाउस होल्ड से ही, हाउस होल्ड से ही किसी ने फर्म को अपनी लैंड दी है तो फिर हाउस होल्ड को यहां पर रेंट मिलेगा। हाउस होल्ड में से किसी ने अपनी पूंजी लगाई है तो उसको बदले में इंटरेस्ट मिलेगा। ठीक है, तो फर्म एक तरीके से क्या कर रही है, फर्म एक तरीके से पेमेंट कर रही है हाउस होल्ड को, और इस पेमेंट को हम कहते हैं फैक्टर पेमेंट। इस पेमेंट को हम फैक्टर पेमेंट कहेंगे क्योंकि कोई भी फर्म चलती है तो उसमें रिसोर्सेज को लगाना पड़ता है, रिसोर्सेज के साथ में चलती है। बिना रिसोर्सेज के आप कुछ भी प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। रिसोर्सेज को ही उसका एक अपना एक सिनोनिम है, उसी का एक और नाम है फैक्टर। तो हाउस होल्ड फैक्टर प्रोवाइड करवाती है लैंड, लेबर, एंटरप्रेन्योर, कैपिटल। तो कहीं ना कहीं फैक्टर प्रोवाइड करवाया हाउस होल्ड ने फर्म को, और उसी फर्म ने उस फैक्टर के बदले में पेमेंट कर दिया हाउस होल्ड को, तो ये फैक्टर पेमेंट हो गया। अब ये फैक्टर पेमेंट जब हाउस होल्ड के पास में जाता है तो हाउस होल्ड क्या करता है इस पेमेंट का, वो भी गुड, वो भी गुड्स एंड सर्विसेज पर एक्सपेंस करता है। वो, वो, वो इन पैसे को अलग-अलग जगह पर ट्रांसफर करता है। कैसे, वो मैं बताता हूँ। हाउस होल्ड पे जो पैसा आया उस पैसे को वो एक तो गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगा, सेविंग करके कैपिटल मार्केट में डाल देगा, और फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज पे एक्सपेंस करते हुए वो फर्म तक पैसा वापस पहुंचा देगा। हाउस होल्ड के पास जो पैसा आता है ना आपके परिवार में, जो पापा की तनख्वाह आए है, वो पैसा तीन जगह जाता है। जब सैलरी मिलती है तो टैक्स उसमें से कटता है, अगर वो टैक्स के अंदर आते हैं तो। उसके बाद वो पैसा आप फादर को मिलता है। फादर फिर उस पैसे में से पूरा महीना घर चलाते हैं पिताजी, और घर चलाने के बाद जो पैसा बचता है फिर उसमें डाल देते हैं। तो जो घर चलाने का मतलब ये हो गया कि वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, और कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करने से गुड्स पे पैसा खर्चा कर रहा तो गुड्स तो आया पर पैसा फर्मों तक वापस फ्लो हो गया। तो सबसे पहले तो आ, वो जो है एक गवर्नमेंट को टैक्स जाएगा, ठीक है, और गवर्नमेंट को पैसा टैक्स के फॉर्म में जाएगा। लेकिन फिर गवर्नमेंट टैक्स के फॉर्म में पैसा जाएगा तो गवर्नमेंट इस पैसे को फिर बैक मारती है। कैसे बैक मारती है, मैं गवर्नमेंट वाले को एक अलग कलर से डिनोट करूंगा, ठीक है ना। गवर्नमेंट इस पैसे को बैक मार देती है, कैसे?
टैक्स पे करा गवर्नमेंट पे आया, गवर्नमेंट ने पैसे हाउस होल्ड को वापस दिए। अब हाउस होल्ड को गवर्नमेंट ने कैसे पैसे वापस दिए? ट्रांसफर पेमेंट, ट्रांसफर पेमेंट। अब बोलेंगे सर कि ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है? बच्चे ट्रांसफर पेमेंट साफ साफ दिख रहा है आपको? हाँ दिख तो रहा है। ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है? ट्रांसफर पेमेंट वो पेमेंट होता है जिसके बदले में कुछ लिया नहीं जाता है। बच्चे ट्रांसफर पेमेंट वो पेमेंट होता है जिसके बदले में कुछ रिटर्न में आपको लेना नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए गली मोहल्ले में कोई व्यक्ति मांगने के लिए आया और आपने उसको 10-20 रुपए दे दिए, तो इस पेमेंट को बोलते हैं ट्रांसफर पेमेंट। बदले में आप उससे कुछ रिटर्न नहीं लेते हैं। क्लियर है? तो सरकार भी ऐसे कुछ ट्रांसफर पेमेंट करती है। कैसे करती है? जैसे कि मान लीजिए कि, अ, बसेस के अंदर लेडीज़ की टिकट नहीं लगेंगी, तो ये ट्रांसफर पेमेंट हो गया। या फिर ट्रांसफर, वहाँ तो खैर लेडीज़ को पैसा देने, ये सब्सिडी हो गया एक तरीके का। ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है कि जैसे स्कूल वगैरह में आपको याद हो, जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे होंगे तो उनको स्कूल में कई बार हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये मिल जाया करते थे, ये ट्रांसफर पेमेंट है। जो ओल्ड एज है तो वो अपनी पेंशन बनवा लेते हैं, 60 साल से ऊपर है तो वो जा करके अपने गरीबी रेखा के अंदर में आते हैं, तो अपनी पेंशन बनवा, सरकार हर महीने उसको जो है 1500-2000 रुपये हर महीने उसके खाते में डाल देगी, उसको पैसे देगी, बदले में कोई उसने काम किया नहीं है। देखिए ओल्ड एज पेंशन अलग होता है और रिटायरमेंट पेंशन एक अलग होता है। सरकारी नौकरी अगर आपकी लगी हुई है, आपको पेंशन मिल रहा है, वो ट्रांसफर पेमेंट नहीं है, वो आपने काम किया है और आपने अपनी जमा पूंजी वहाँ रखी हुई है, वो पैसा आपको मिल रहा है। हाँ, आप सरकारी एम्प्लॉय नहीं हैं, आप सिर्फ बूढ़े हुए हैं और आपने जो है अप्लाई करा और आपको, आप एलिजिबल हैं, आपको सरकार पेमेंट कर रही है, ये ट्रांसफर पेमेंट है। एक बच्चा जो कि मेंटली, अ, डिसेबल है, तो उस स्थिति में भी गवर्नमेंट उसको 5000 रुपये हर महीने देती है उसके खाते में, ताकि उसका मेंटेनेंस हो पाए उस बच्चे का। तो उस सिचुएशन में भी इसको ट्रांसफर पेमेंट कहते हैं। तो जो हम, जो परिवार ने टैक्स दिया, परिवार को सबको एक यूनिट लेके चलिए, वो पैसा सरकार ने परिवार को कहीं ना कहीं तौर पर वापस लौटाया भी है ट्रांसफर पेमेंट करके, तो परिवार में तो पैसा वापस आ गया। बट ऐसा भी ये बिल्कुल नहीं है कि अगर 10 रुपये टैक्स दिया तो 10 के 10 रुपये आ गए, उसमें से 8 आ सकते हैं, 7 आ सकते हैं, 11 रुपये भी आ सकते हैं। कहीं और से टैक्स लेकर के यहाँ शिफ्ट कर दिया तो वैसा जरूरी नहीं है, बट पैसा कैसे मूव होता है मैं बस ये बता रहा हूँ। अब हाउस होल्ड एक तो कहाँ खर्च करती है, एक अपने उस पैसे को फर्म पे भेज देती है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर दिख रहा है ना ऊपर, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। तो ये क्या हुआ हमारा, ये हमारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हो गया। और ये कंजम्पशन एक्सपेंडिचर फर्म पे पैसा वापस चला गया और अभी इस गवर्नमेंट तक पैसा गया, गवर्नमेंट ट्रांसफर पेमेंट करा, उसके बाद परिवार के पास में जो पैसा बच गया उसको क्या करती है, सेविंग, जिसको हम बोलते हैं हाउस होल्ड, और सेविंग को हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट। आप समझ जाइए, सेविंग और इन्वेस्टमेंट एक ही चीज़ है। कैपिटल मार्केट में पहुंचा दिया। अब जो पैसा कैपिटल मार्केट में पहुंचाया, कैपिटल मार्केट से वो पैसा फर्मों तक चला गया। कैसे? By loan. फर्म ने क्या करा, कैपिटल मार्केट एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है जहां पर लोग अपने पैसे को रखते हैं और बदले में रिटर्न में कुछ पाते हैं। तो यहां से कैपिटल मार्केट से फिर फर्म ने क्या करा, लोन ले लिया अपने फर्म को चलाने के लिए। तो पैसा जो यहाँ रखा गया तो पैसा फर्म तक वापस आया। अब देखिए फर्म से पैसा जो गया वो हाउस होल्ड से तीन जगह मूव हुआ, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वापस फर्म पे पहुंचा, गवर्नमेंट को टैक्स दिया बट गवर्नमेंट ने उसको ट्रांसफर पेमेंट करा, और फिर जो बचा वो कैपिटल मार्केट डाला, कैपिटल मार्केट से क्या करा, फर्म ने उस पैसे को एज अ लोन उठा लिया। क्लियर है बच्चे? अब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट को टैक्स सिर्फ हाउस होल्ड ही नहीं पे करती है। आप कोई फर्म खोलेंगे तो क्या आपको टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा? बताओ जरा मुझे ये बात। तो गवर्नमेंट को जो टैक्स है ना वो फर्म भी पे करती है, फर्म भी तो गवर्नमेंट को टैक्स पे करती है बच्चे। लेकिन फिर गवर्नमेंट बदले में क्या करती है फर्म के लिए, ये टैक्स का पैसा गवर्नमेंट पे आया, गवर्नमेंट भी फर्म के लिए कुछ करती है, गवर्नमेंट फर्म को कहीं ना कहीं सब्सिडी देती है, वो अनुदान इसको कहते हैं। अगर ऐसी कम्युनिटी का फर्म, मैं ये नहीं कह रहा सभी फर्म को सब्सिडी मिलता है, बट जो ऐसे फर्म जो कि नेसेसिटीज गुड्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं, लाइक मेडिसिन प्रोड्यूस कर रहे हैं, फर्टिलाइजर प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ऐसे फर्मों को गवर्नमेंट सब्सिडी इसलिए देती है ताकि वो नहीं चाहते कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन उनका बढ़े, जिससे कि प्राइसेस इंक्रीज हो, क्योंकि नेसेसिटीज गुड्स हैं, सभी लोगों के जो है सभी लोगों तक ये चीज़ें पहुंच पाए, सभी लोगों की पहुंच इस तक हो पाए, और वो तभी हो पाएगी, गरीब से गरीब लोगों की पहुंच इस तक हो पाएगी, दवाइयों तक हो पाएगी, तब इसकी कीमत कम होगी। तो इसकी कीमत कम रखने के लिए गवर्नमेंट ऐसे फर्मों को सब्सिडी देती है। पैसा कहाँ से आता है? किसी किसी फर्म से टैक्स के फॉर्म में लेती है, वही पैसा सब्सिडी के फॉर्म में फर्म को वापस लौटा देती है, और जो पैसा बच गया गवर्नमेंट इसको कहाँ डालती है? कैपिटल मार्केट में तो सेविंग। अब कैपिटल मार्केट में सेविंग गवर्नमेंट जो है वो कर करके पैसे को डालती है सेविंग को, और फिर कैपिटल मार्केट से आता लोन वापस फर्म को ये ट्रांसफर होता है। क्लियर है? लेकिन गवर्नमेंट पे पैसा आया, सिर्फ गवर्नमेंट यही काम नहीं करती कि पैसा आया लौटाया, हाउस होल्ड से आया लौटाया, इससे आया लौटाया। फर्म इसके अलावा भी जो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट भी अपना कंजम्पशन करती है।
गवर्नमेंट भी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करती है और वो पैसा वापस फर्म तक लौटाती है। अब फर्म भी किस तरीके से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करती है, वो चीज़ें जो गवर्नमेंट ने फ्री में पब्लिक के लिए, सबके लिए अवेलेबल करवा रखा है, जैसे कि आपके सोसाइटी में आपका पार्क हो गया, आपके डिस्पेंसरीज हो गई, हॉस्पिटल में मेडिसिन हो गए, गवर्नमेंट स्कूल में टीचर्स हो गए, ये सारी चीज़ें फ्री में अवेलेबल करवा रखा है सरकार ने। तो ये गवर्नमेंट कंजम्पशन का पार्ट है। तो गवर्नमेंट जैसे कि हाउस होल्ड कंजम्पशन करती है, वैसे गवर्नमेंट भी कंजम्पशन करती है। तो वो गवर्नमेंट जब कंजम्पशन करेगी तो खर्चा करेगी इन चीज़ों पे। अब दवाइयाँ कहाँ से आएंगी? फर्मों से तो खरीदेगी। पार्क वगैरह के लिए चीज़ें कहाँ से आएंगी? बेंच, लोहा, स्टील सब कहाँ से लाएंगी? खरीदेगी सरकार भी। तो सरकार भी तो एक्सपेंडिचर कर रही है, खरीदी तो पैसा वापस फर्म तक लौट करके जा रहा है। और फर्म भी इन्वेस्ट करती है, कैपिटल मार्केट में डाल देती है और उसके बाद वो पैसा लोन के तौर पर उठा लेती है। क्लियर है बच्चे? ये बात तो थी। अब रेस्ट ऑफ वर्ल्ड का क्या है यहाँ पर सीन कि रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में एक हमारे गुड्स एंड सर्विसेज में क्या रहता है कि एक तो हमारे, हम करते हैं इंपोर्ट, हम अगर इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमारा पैसा चला गया, अगर हमने खरीदा तो कैश फ्लो हमारा बाहर हो गया, या goods and services cash flow की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो हम अगर हमने कोई सामान खरीदा तो हमारा कैश फ्लो हो गया बाहर, लेकिन फिर हमने उसको बेचा तो हमारा कैश फ्लो आ गया अंदर। तो कैश फ्लो की यहाँ पे बात कर रहे हैं। ये बात समझ में आई आपको? जैसे आप देखेंगे, ये देखिए रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड क्या होगा। रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में एक्सपोर्ट, जो भी एक्सपोर्ट करते हैं वो प्रोड्यूसिंग सेक्टर जो भी पैसा जो भी एक्सपोर्ट करेगी उसको कैश रिसीव होगा। क्लियर है? और ये जो इंपोर्ट करेगी वो इसके बदले में क्या करेगी? पेमेंट कर देगी। Import payments and export payment. इसका रिलेशन सिर्फ और सिर्फ आप देख रहे हैं कि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड का एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर के साथ में ही है, हाउस होल्ड के साथ में क्यों होगा भैया बताओ जरा मुझे। अरे फर्म से तो उठ करके सामान सीधा विदेश जाता है और विदेश से तो सामान उठ करके पहले फर्म में आता है, उसके बाद ही तो हाउस होल्ड के पास जाता है, तो उसका सीधा हाउस होल्ड से। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट रिसीप्ट्स है और इंपोर्ट पेमेंट्स है, दो चीजें हैं। देखिए फर्म से कनेक्शन है इसका। तो सबसे पहले दो चीजें, फर्म क्या करती है, अगर एक्सपोर्ट करती है, एक्सपोर्ट करती है फर्म अगर, तो उसके बदले में कैश आता है। फिर फर्म में मैटेरियल, मशीनरी वगैरह के लिए, किसी चीज के लिए फिर इंपोर्ट भी, भारत में एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों हर देश में होता है। तो जब एक्सपोर्ट कर रहे तो पैसा वहां से आ गया देश में, और जब इंपोर्ट करा किसी न किसी फर्म ने तो पैसा वापस विदेश में चला गया। तो उस तरीके से फिर इंपोर्ट पेमेंट भी होती है। इंपोर्ट करते हैं तो मतलब खरीदते हैं, और इंपोर्ट पेमेंट्स होती है।
क्लियर है बच्चे, बात समझ में आई आपको? तो कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके की चीज़ें आपके सामने नजर आती हैं। अगर आप देखें अपने डायग्राम में बहुत कुछ है इसमें तो, बट थोड़ा खुला खुला लिखा हुआ है तो इसलिए। आ, सबसे पहले आप प्रोड्यूसिंग सेक्टर से कहानी शुरू करते हैं। तो प्रोड्यूसिंग सेक्टर क्या कर रहा है आप देखेंगे, प्रोड्यूसिंग सेक्टर जो है कुछ फैक्टर पेमेंट्स कर रहा है, वो हाउस होल्ड तक चिक गया। हाउस होल्ड ने सेविंग करके कैपिटल मार्केट में पहुंचाया। हाउस होल्ड ने आ, आ, जो है आ, कुछ चीज़ें हाउस होल्ड के थ्रू, फिर वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके वापस प्रोड्यूसिंग सेक्टर तक हाउस होल्ड ने पहुंचा दिया। और हाउस होल्ड ने कुछ पैसे जो है टैक्सेस के फॉर्म में हाउस होल्ड से पैसा जो गया है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होकर के प्रोड्यूसिंग सेक्टर पे गया, हाउस होल्ड ने टैक्स पे करके गवर्नमेंट को पे कर दिया, हाउस होल्ड ने सेविंग करके कैपिटल मार्केट में पहुंचा दिया। अब जो गवर्नमेंट को पे करा, गवर्नमेंट ट्रांसफर पेमेंट करके इसको वापस रिफंड कर दिया। क्लियर है बच्चे? अब बात करते हैं यहाँ पर कि आपके पास में प्रोड्यूसिंग सेक्टर और गवर्नमेंट के बीच में क्या कनेक्शन है। प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने भी अपना क्या करा, एक टैक्स पे करके गवर्नमेंट को दिया, गवर्नमेंट को सब्सिडी करके वापस लौटा दिया। और गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ये भी तो गवर्नमेंट भी तो करते, तो ये पैसा यहाँ पर वापस लौट गया। रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के साथ में क्या है कि भैया फॉर्म ने अगर एक्सपोर्ट करा तो उसको रिसिप्ट होगा, अगर फॉर्म ने अगर इंपोर्ट करा तो पेमेंट करके पैसा हो जाएगा बैलेंस यहाँ पे। कैपिटल मार्केट का प्रोड्यूसिंग सेक्टर के साथ में क्या है भैया, जो भी बचता है ये भी यहाँ पर क्या करती है, सेविंग करती है, सब इसमें सेविंग करते हैं और बाद में बोरिंग के तौर पर ये वापस उठा करके इस पैसे को ले जाती है। तो कुछ इस तरीके से ये पूरा का पूरा circular flow मेंटेन रहता है। तो एक एक करके चीजें हमने ऐड करी, तो उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से चीजें समझ में आ गई हैं। अब वही चीजें हैं, वही एक्सप्लेन की हुई चीजें हैं, तो इसको आप रीड करेंगे। सवाल एक अच्छा पूछा हुआ है, बहुत बढ़िया प्यारा सवाल पूछा है आपसे। एक क्वेश्चन है आपसे ये जो पूछ रहा है कि does the circular flow of a national income always remain constant या withdrawal and the injection of circular flows of income. बच्चे मतलब यह है कि क्या जितना आ, हमारा हमारे देश में जो लोगों की इनकम बनी है क्या वो सबका सब फ्लो हो पाया? आप कहोगे सर बिल्कुल हो पाया, क्योंकि जो हमारी इनकम बनती है हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके पहुंचा देते हैं, जो सेविंग होता है कैपिटल मार्केट में, कैपिटल मार्केट से उठा लेती है। बच्चे ऐसा नहीं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो लीकेज, लीकेज मतलब हमारे इकोनॉमी से पैसा आउट हो जाता है। कुछ मान के चलिए कि पैसा कैपिटल मार्केट तक नहीं पहुंचा हो, आपने पैसे, एक उदाहरण के लिए समझा रहा हूं मैं, लीकेज क्या होता है। पैसा आया मेरे पे बीस हजार रुपये, दो हजार सरकार को टैक्स दे दिया, ठीक है, वो तो सरकार मुझे ट्रांसफर पेमेंट कर ही देगी।
बीस हज़ार मेरे पास में आया, मैंने पंद्रह हज़ार रुपये का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर लिया, तीन हज़ार रुपये मैंने बैंक में अपना डिपॉजिट कर दिया, अट्ठारह हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये मैंने क्या करा, अपने घर में ही रख लिया, या दो हज़ार रुपये मैंने कहीं पे अच्छे से दबा करके ज़मीन के अंदर छुपा दिया। अब ये दो हज़ार रुपये क्या है, वापस फर्मों तक नहीं पहुंच पाएगी, इसी को हम क्या बोलते हैं, लीकेज। क्लियर है? या फिर कुछ पैसे जो हैं वो खराब हो गए, मनी फट गई, इसलिए तो इस लीकेज, ऐसे नोट होते थे ना पहले तो फट जाया करते थे, अब वो circular flow नहीं हो पाएगा ना, तो वो इकोनॉमी को हार्म करती थी, क्योंकि अगर दस रुपये फट गए तो उसका मतलब है कि दस रुपये गुड्स एंड सर्विसेज की शॉर्टेज होगी। और ना जाने इतने सारे नोट है भारत में, ना कितने नोट फटते होंगे, कितने गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो कम होता होगा। तो इसीलिए कॉइन्स की तरफ ज़्यादा प्रेफरेंस ने गवर्नमेंट ने अभी कुछ सालों में किया हुआ है कि नोट ज़्यादा फटे नहीं, इसलिए नोटों को चेंज भी कर करके उसकी क्वालिटी को पहले से बेटर करने की कोशिश की गई है। तो दो कारण था जिससे कि इकोनॉमी में जो है लीकेज ना हो, तो इसी को लीकेज कहते हैं। तो लीकेज और विड्रॉल्स बात एक ही है कि इकोनॉमी से पैसे को आपने आउट कर दिया। A leakage is in the outflow और withdrawal of income from the circular flow. Circular flow से पैसे को निकाल करके बाहर कर देना, उसको हम क्या बोलते हैं, लीकेज या फिर विड्रॉल कहते हैं। According to Lispe, a withdrawal or leakage of income refer to that part of the income which does not go back to the circular flow of income in the form of the expenditure. Expenditure form में पैसा नहीं गया। Leakage are part of the national income that are the not used by the household to buy domestic consumer goods. भाई लीकेज में तो भैया कंज्यूमर ने उसको यूज करा नहीं, मैं बताया ना घर में पैसा दबा कहीं रख लिया, अलमारी में पैसा रख लिया। It leakage are part of the national income that are the not used by the household to the domestic consumption expenditure. Refer to that portion of income which does not follow domestic product sector. There are the three leakage or uses of the income that do not result in the purchases of the domestic produces goods and services. In other words, income does not flow back to the domestic. एक ही बात रिपीट कर रहा है। Saving, it flows from the household sector to the financial sector rather than to the product market. Net taxes, it flows to the government. Net taxes क्या होता है? ये it flows to the government, government हो जाता है rather than to the product market. मतलब वो पैसा जो प्रोडक्ट मार्केट में डायरेक्ट नहीं पहुंच रहा है। एक होता है कि भैया फर्म ने मुझे पैसा दिया, मैंने कंजम्पशन करा, मैंने फर्म को पैसा वापस लौटाया, ये फ्लो हो गया। लेकिन वो पैसा जो डायरेक्ट फर्म को नहीं जा रहा है, इनडायरेक्टली जा रहा है, उसमें से कुछ चीजें शॉर्ट्स हो रही है, वो लीकेज होती है। कौन कौन सी? हमने कैपिटल मार्केट में पैसा डाल दिया, हमने टैक्स के फॉर्म में सरकार को पैसा डाल, डाल दिया, और इंपोर्ट, हमने कोई चीज बाहर से खरीद ली, तो पैसा फर्मों को नहीं है ना, वो विदेशी कंपनी को चला गया, फॉरेन को चला गया।
इंजेक्शन, <coughs> अब इंजेक्शन जो हमारी लीकेज हो जाती है, मान लो कि हजार रुपए डाला था फर्म ने, फर्म पे पहुंचा नौ सौ रुपए, सौ रुपए उसके पास में पहुंचा ही नहीं, तो सौ रुपए को अब वो मेंटेन कैसे करेगी गवर्नमेंट? गवर्नमेंट उसके बदले में उसको इंजेक्ट करेगी। जैसे सुई होता है ना, लीकेज इंजेक्ट, जैसे होता है सुई होता है डालते हैं इंजेक्ट, तो इंजेक्शन करेगी। वो सौ रुपए का सरकार इन्वेस्ट कर देगी, कहीं पे फ्लाईओवर बनवा लेगी, कहीं पे कुछ काम करवा देगी, इन्वेस्टमेंट कर देगी किसी न किसी तौर पे, ताकि वो पैसा इकोनॉमी के अंदर फिर से फर्मों तक पहुंच जाए। An injection is a non-consumption expenditure. It is an expenditure on the goods and services produced within the domestic territory but not used by the domestic household. तो ठीक है ना, ये डोमेस्टिक हाउस होल्ड नहीं, मतलब कि ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के थ्रू एक्सपेंड होता है और ये इस तरीके से एक्सपेंड होता है, लाइक फ्लाईओवर एंड पुल बना देना for consumption purpose, while the withdrawals reduce circular flow. अब कह रहा है an injection into the circular flow if the income received by the sector that does not arise from the spending of other sector. For example, if the producing sector borrows money from the capital market in uh, order to make the payment to the factor their services, then it will be the called the injection of income by the firm. Clear है बच्चे? मतलब ये हो गया कि हजार रुपए है और हजार रुपए में से नौ सौ रुपए ही कंजप्शन एक्सपेंडिचर करा हाउस होल्ड ने, बाकी फर्मों तक पहुंचा ही नहीं। सौ रुपए क्यों नहीं पहुंचा? क्योंकि हाउस होल्ड ने सेविंग में डाल रखा है इस चीज को। हाउस होल्ड ने क्या कर रखा है? सरकार को टैक्स दे दिया है पैसे को। तो अब वो जो है आ, वो फर्म वापस जाएगी कैपिटल मार्केट में पैसा उठा करके लाएगी, तो कहीं ना कहीं वो फिर उसको इंजेक्ट कर रही है इकोनॉमी के अंदर, उस पैसे को दोबारा गुड सर्विस बना के इंजेक्ट कर देगी। टैक्स के फॉर्म में गवर्नमेंट से ने अपना कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा, गवर्नमेंट ने करा, फिर वो पैसा हाउस होल्ड के पास जा रहा है, फिर इंजेक्शन हो रहा है। तो यहां पर आप देखिएगा from the producing sector then will be the called the injection the income by the firm. It is so because it this situation the firm are the not making use of the circular flow of the income order to the additional services to the factor. अब क्या करें, investment, it is the total expenditure of the new capital goods and the investment. Government expenditure, जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करती है, और एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट जब भी हम करते हैं तो पैसा वापस हमारे इकोनॉमी के अंदर फ्लो में आता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इंजेक्शन बोलते हैं। हाँ, गवर्नमेंट इसको कैपिटल मार्केट से उधार भी लेती है, बिल्कुल लेती है इन्वेस्टमेंट के लिए। क्लियर है बच्चे? तो विड्रॉल्स कैसे होते हैं? सेविंग कर लिया विड्रॉल, टैक्स पे कर दिया विड्रॉल, इंपोर्ट कर लिया पैसा बाहर चला गया। सारे हमारे फ्लो, ये क्या कहते हैं, हमारे फ्लो से पैसा सारा ही बाहर कर देती है फर्म से। और अब यहाँ पे इंजेक्शन कैसे होता है? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट मतलब कि फर्म में वो पैसा कैपिटल मार्केट से उठाती है और उसको कैपिटल गुड्स पे लगा देती है, मशीनरी वगैरह पे लगा देती है, तो पैसा वापस चला गया। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, जो टैक्स पे करा, सरकार भी कुछ ना कुछ चीज़ें खरीदारी करती हैं और वो पैसा फिर फर्मों तक पहुंचता है। और एक्सपोर्ट, फर्म एक्सपोर्ट, अ, करके वो पैसा वापस अपने इकोनॉमी के अंदर लेकर के आती है। तो भैया इंजेक्शन का काम कौन कौन कर रहा है? हाउस होल्ड कर रहा है, क्लियर है? और आप ओ, सॉरी, विड्रॉल का हाउस होल्ड कर रहा है। विड्रॉल में कौन कर रहा है? अ, विड्रॉल का काम जो है गवर्नमेंट सेक्टर कर रही है। विड्रॉल का काम रेस्ट ऑफ वर्ल्ड हो रहा है। पैसा आ कहाँ से रहा है? पैसा इंजेक्शन करने में एक फर्म कर रही है, बोरोइंग मार्केट से पैसा उठाती है और उससे बड़े बड़े प्लांट और मशीनरी खरीदती है, कैपिटल मार्केट से पैसा ला करके, इसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं। और उस इन्वेस्टमेंट से हमारी इकोनॉमी के अंदर पैसा वापस फ्लो में आ जाता है। और गवर्नमेंट करती है इस चीज़ को एक्सपेंडिचर करके और एक्सपोर्ट करके। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट है, आपको ये की पॉइंट्स इसको याद करने के लिए। क्लियर है बच्चे? अब यहां पर आपके पास में है कि natural effects of the constant circular flow. बच्चे circular flow में कांस्टेंट circular flow का तभी पॉसिबल है जबकि हमारे पास में जो हमारी सेविंग हुई है, जो हमने टैक्स पे करा, जो हमने इंपोर्ट करा, सेविंग से पैसा हमारा circular flow से निकल गया, हमने जो टैक्स पे करा वो पैसा circular flow से निकल गया, और जो हमने इंपोर्ट करा वहां से पैसा हमारा बाहर चला गया। तो अगर ये चीजें इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, एक्सपोर्ट के बराबर आ जाए, वही पैसा इस थ्रू अगर हमारा पूरा एग्जैक्टली रिफंड आ जाए, तो it is case the flow of the income remain constant. इसका मतलब हो गया कि जितना पैसा हमारी इकोनॉमी में शुरू में घूम रहा था, अभी भी उतना ही पैसा मेरी इकोनॉमी के अंदर घूम रहा है। क्लियर है बच्चे, ये बात समझ पाए आप? अगर मेरे पास में ये है कि जो, अ, government and export, saving, tax, import, तो यहां पर अगर आप देखते हैं कि इन, अ, इन्वेस्टमेंट मेरा मतलब कि कहीं ना कहीं इंजेक्शन होता है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ये भी कहीं ना कहीं इंजेक्शन का पार्ट है, और एक्सपोर्ट भी एक इंजेक्शन का पार्ट है। मेरा अगर ये सब पैसा जो इंजेक्शन है वो ज्यादा हो गया किससे, मेरे लीकेज से, तो क्या होगा, circular flow बढ़ जाएगा। Effects of withdrawal and the injection, circular flow of the income is positive when injection exceeds the withdrawal. जितना निकला है ज्यादा डाल दिया, that is in case of the flow of the income will be begin to increase. तो फ्लो ऑफ द इनकम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। आई से इन्वेस्टमेंट, जी से गवर्नमेंट, एक्स से एक्सपोर्ट। क्लियर है बच्चे? एस से सेविंग, टैक्स एंड इंपोर्ट। तो ये सारी चीजें हमारी क्या है, विड्रॉल्स हैं, और ये सारी चीजें क्या है, हमारे इंजेक्शन, हमारे इंजेक्शन विड्रॉल से ज्यादा हो जाएगा, मतलब सौ रुपए निकले था, एक सौ दस डाल दिया, तो मेरा circular flow पहले से ज्यादा हो जाएगा। हजार रुपए थे, सौ रुपए निकला, नौ सौ रुपए डाल एक सौ दस दिए, एक हजार दस रुपए, तो circular flow पहले हजार का था, अब हो गया एक सौ, एक हजार दस रुपए का, circular flow हमारा बढ़ जाएगा। ये वही बात कह रहा है।
और इस केसेस में हमारा circular flow क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? In case the flow of the income begin the increase, it is the situation of the expansion of the economic activity. और जब circular flow हमारा बढ़ गया तो अब हम पहले ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होगी, एक्सपेंड हो गई है। और इस सिचुएशन में इट इज द केस, अब आपको मालूम है कि जितना हमने विड्रॉल इंजेक्शन जितना हुआ उससे ज़्यादा विड्रॉल हुआ पड़ा है, तो कहीं ना कहीं circular flow पहले से रिड्यूस हो गया, तो पहले से हमारी स्ट्रेंथ कम होगी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करने की। In this case the flow of the income will be begin to the decrease, its situation is the contraction, मतलब कि कम होना, संकुचित होना, economic activity in the economy. Clear है बच्चे? तो उम्मीद करता हूं कि आज की कक्षा में आप बहुत बेहतरीन तरीके से अपने circular flow के विभिन्न टॉपिकों को फिनिश कर पाए होंगे। क्लियर है बच्चे? थोड़ा कंटेंट अपडेट कर रहा हूं तो धीरे धीरे बन पा रहा है। अब नेक्स्ट क्लासेस में हम ये circular flow आप लोगों ने पढ़ लिया, नेक्स्ट क्लासेस में हम National income पे आएंगे, कैलकुलेशन ऑफ National income पर, मेजरमेंट ऑफ National income पर, income method, expenditure method, value addition method, उसमें हम N F I A, G D P, G N P, N N P, N D P, ये सारे कॉन्सेप्ट्स को अब समझना हम यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। क्लियर है बच्चे? तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लासेस में।